Hello everyone, I am Akash Pandey. आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं offset command and trim and extend command के बारे में। लाइक like, हमने लास्ट वीडियो में हम लोगों ने array command के बारे में देखा था, उसके लास्ट में हम लोगों ने रेक्टेंगल एंड उसके पहले सर्किल एंड पॉलीलाइन लाइन के बारे में देखा था। तो हम लोग को देखना है कि किस तरह से हम लोग offset कमांड का यूज़ करते हैं। offset कमांड बहुत ही यूजफुल कमांड है। तो offset कमांड देखने के लिए सबसे पहले सपोज मैंने एक लाइन बना लिया, एल इंटर शॉर्ट की लाइन की आपको पहले बताया है। जैसे एल इंटर किया और एल इंटर करके मैंने यहाँ पे अगर ऑर्थो ऑन कर लिया तो ये देखिए ऑफसेट आ गया, ठीक है। और इस तरह से हमने कुछ भी डिस्टेंस दे दिया, सपोज हमने इसको दे दिया पाँच सौ एम एम की लाइन दे दिया, हमने पाँच सौ करके इंटर कर दिया। अब मुझे क्या है, मुझे ऐसी सेम लाइन यहाँ से पचास एम एम ऊपर या सौ एम एम ऊपर चाहिए, सौ एम एम ऊपर ऐसी सेम लाइन चाहिए। ऐसे केसेस में हम लोग को ऑफसेट करना चाहिए। कैसे ऑफसेट करना है, ऑफसेट के लिए आपको यहाँ पे जाना है या वो या फिर इसकी शॉर्ट की है, ठीक है। जस्ट क्लिक करिए वहाँ पे, वहाँ पे क्लिक करके बताइए कि कहाँ पे करना है। फिर मैंने बोला इधर की ओर। फिर डिस्टेंस, कितना डिस्टेंस चाहिए आपको, मैंने बोला हंड्रेड एम एम और जस्ट इंटर कर दिया, ठीक है। अब देखिए क्या पूछ रहा है, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट टू ऑफसेट। तो मैंने बोला इसको मुझे ऑफसेट करना है, किधर, इधर की ओर। अब डिस्टेंस मैंने डाल रखा है इसलिए ये चलता जाएगा। और ये जब तक आप एस्केप बटन नहीं दाबेंगे तब तक ये कमांड चलती रहेगी इस तरह से। वो समझ गए होंगे आप। एक जैसे आपने रेक्टेंगल बनाया, सपोज यहाँ पे रेक्टेंगल बनाया, ठीक है। अब इस रेक्टेंगल में आपको ऑफसेट चाहिए, ठीक है। तो ऑफसेट के लिए बस इसको क्या करिए, जस्ट offset कमांड लीजिए और यहाँ पे क्लिक करके बताइए कितना ऑफसेट करना है। मैंने बोला कि टू हंड्रेड का, और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करके अंदर क्यों क्लिक करेंगे, अब अंदर के लिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि टू हंड्रेड उधर है नहीं। बाहर क्यों क्लिक करेंगे तो ये देखिए बाहर ऐसे टू हंड्रेड, फिर क्लिक किया टू हंड्रेड, फिर से क्लिक किया ये देखिए टू हंड्रेड, फिर से क्लिक किया ये देखिए टू हंड्रेड। इस तरह से ये ऑफसेट होता चला जाएगा। समझ आ गया। ये हम सर्किल में भी कर सकते हैं। सर्किल लिया, सर्किल लेके इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पे सपोज हमने सर्किल बनाया ट्वेंटी रेडियस का, बहुत छोटा सा, और अब इसको मुझे ऑफसेट करना है अंदर की ओर, तो जस्ट ऑफसेट में क्लिक करिए और क्लिक कर बताइए कितने का ऑफसेट। मैंने बोला टेन का, इंटर, ये देखिए टेन का ऑफसेट अंदर, बाहर, बाहर, इस तरह से आपको ऑफसेट होता चला जाएगा। होप आपको समझ आ गया होगा किस तरह से ऑफसेट करते हैं। ऑफसेट के बाद हम लोग देखेंगे यहाँ पे trim कमांड। ट्रिम क्या होता है, जैसे मेरे पास एक कोई लाइन है, इस लाइन को कोई लाइन इंटरसेक्ट कर रही है इस तरह से, तो ये जो पोर्शन है ये इंटरसेक्ट हो रहा है। तो इस पोर्शन को अगर आपको काटना है, in that case you can use trim. How can just click on trim command, then right click for activation, and when you click here see, देखिए सबके सब सेलेक्ट करने रहे हैं कट करने के लिए, देखिए। बट कोई सिंगल सेगमेंट बचेगा तो उसे ये कट नहीं करेगा। इसको कट कर दिया, इसको देखिए नहीं कर रहा क्योंकि ये सिंगल बच रहा है, इसको भी नहीं कर रहा क्योंकि ये सिंगल बच रहा है। बट अगर ये एक, दू, एक दूसरे को इंटरसेक्ट करता तो इसको काट देता, ठीक। फिर से देखिए, ये देखिए हमने एक तरीके से फिर से लाइन लिया और हमने इस तरह से लाइन लिया, ऑर्थो को हमने ऑफ करके रखा इस तरह से, ये देखिए मैंने ढेर सारे प्रोसेस कर दिए ऐसे। अब trim कमांड टी आर या शॉर्ट की इसकी ले लीजिए, फिर राइट क्लिक करिए, देखिए कट रहे, एक देखिए सिंगल बच गया नहीं कट रहा है, ये देखिए कट रहा है, अब देखिए ये से कट रहा है, ये देखिए सिंगल बच गया नहीं कट रहा है, ये देखिए कट रहा है। तो जो भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगा वो काटता चला जाएगा। तो इस तरह से आप कर सकते हैं डायरेक्ट। होप समझ गए होंगे किस तरह से हम लोग trim कमांड को यूज करते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट कमांड है जिसको हम लोग बोलते हैं एक्सटेंड कमांड। एक्सटेंड कमांड क्या करता है, अपने यहाँ पे सपोज एक लाइन है और यहाँ पे इस तरह से एक लाइन, इस लाइन को यहाँ तक आपको टच कराना है, यहाँ इस लाइन को यहाँ तक। अगर आपके लाइन के सामने कोई बाउंड्री है तो एक्सटेंड कमांड उसमें ऐड हो जाता है, उस पर जाके लड़ जाता है। तो जैसे आप यहाँ पे जाएंगे और यहाँ से एक्सटेंड कमांड लेंगे, ई एक्स इसकी शॉर्ट की है, देखिए राइट क्लिक करेंगे, देखिए बाउंड्री है ना, सामने बाउंड्री है, देखिए यहाँ पे क्लिक करेंगे हो जाएगा, यहाँ पे बाउंड्री है, क्लिक करेंगे हो जाएगा। अब देखिए इसके आगे आप जब आप जाएंगे देखिए इसके आगे नहीं जा रहा है, क्यों? क्योंकि इसके आगे बाउंड्री नहीं है। इधर देखिए बाउंड्री है, आप यहाँ जाएंगे देखिए क्या हो रहा है, ये क्लिक हो रहा है। तो अगर सामने बाउंड्री है और क्लिक हो तो आप क्या करिए, एक्सटेंड कमांड लेके कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए आपने एक्सटेंड कमांड ले रखा है, ठीक है, एक्टिवेट है, और आपको इसको कट करना है, मतलब trim का काम करना है, तो आप शिफ्ट बटन पर क्लिक करिए तो शिफ्ट क्या करेगा, उसको कन्वर्ट कर देगा trim में, जस्ट अपोजिट। ये देखिए, ये कभी तो नहीं कर सकता, ये कर जाएगा, ठीक है। और अगर आपने trim कमांड ले रखा है और राइट क्लिक कर रखा है और शिफ्ट बटन दाब दिया तो देखिए एक्सटेंड का काम करने लगेगा। ये एक दूसरे के एक तरीके से आप बोल सकते हैं कि भाई है। ये देखिए इसके सामने बाउंड्री है, बाउंड्री है, देखिए इसका कुछ है, थोड़ा सा है, ये देखिए अब कुछ नहीं है तो नहीं पकड़ेगा, समझ आ गया। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि किस तरह से हम लोग यहाँ पे offset कमांड और यहाँ पे trim एंड एक्सटेंड कमांड को यूज करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैम्फर और फिलेट कमांड के बारे में ब्रीफ डिस्कस करने वाले हैं, और साथ ही साथ फिर इन दोनों कमांड को कंप्लीट करने साथ ही साथ ही साथ मैं कंस्ट्रक्शन लाइन कमांड के बारे में डिस्कस करूंगा। उन तीन कमांड को को पढ़ने के बाद हम लोग दो तीन क्लासेस में सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करेंगे। तो हम लोग के पास ड्राइंग शीट होगी तो हम लोग उस पर से ड्राइंग बना के देखेंगे कि इस तरह से हम लोग ड्राइंग को तैयार करेंगे, ठीक है। और अगर आपको अभी इतना जितना हम लोग पढ़ रहे हैं इसमें अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो दोस्तों नीचे कमेंट करो, जैसा कि आप लोग मुझे देख रहे हो मुझे अच्छा लगा, इसीलिए मैं one by one daily videos तैयार कर रहा हूँ। तो अगर आपको और भी कुछ पूछना है तो आप उसे पूछिए, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने तो कुछ नए नए और भी हमारे वीडियोस हैं उन पे भी उनके भी लिंक डाले हुए हैं, और साथ ही साथ वेबसाइट का लिंक डाला हुआ है। तो अगर आपको सिविल इंजीनियरिंग का बेसिक्स नॉलेज लेना है तो आप वेबसाइट पे जाइए और वहाँ से और अच्छा आप स्टडी कर सकते हैं। लाइक बेसिक्स पीपीटीज हैं वहाँ पे, वहाँ से आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। Okay, thank you so much for watching this video. Hope you like this, and if you like this please share with your friends.